हेलो दोस्तों brijrajkitchen में आपका स्वागत है। तो आज मेरे किचन में बनने जा रहा है फूलगोभी की बड़ी की सब्ज़ी। ये होममेड है, मैंने घर पर बनाया है। ये देखिए, इसे हल्का सा प्रेस करेंगे, इससे हल्की दरारें ताकि आ जाए। इसके बाद ये आसानी से टूट जाता है, ज़्यादा सख्त नहीं होता है, भुरभुरा सा होता है। इसे आप तोड़कर बनाइए या फिर खड़ा बनाइए। मैं यहाँ खड़ा बनाने जा रही हूँ। कुकर को मैंने गर्म कर लिया, जिसमें मैंने डाला तीन चम्मच तेल। तेल में से जब धुआँ निकलने लगे तो इसमें हम बड़ी को डाल देंगे। अब यहाँ पर फ्लेम हम स्लो कर देंगे। स्लो फ्लेम पर हम बड़ी को गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। जब यह गोल्डन कलर हो जाए तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं सारी बड़ी को। अब उसी तेल में हम आलू डालेंगे। यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू को काट कर धुल कर ले लिया है। मोटे मोटे आकार में मैंने काट लिया है। इसको देखिए गोल्डन ब्राउन ये भी हो चुका है, आलू भी हमारा। इसको भी प्लेट में निकाल लेते हैं। आलू वो भी भुन चुके हैं। फिर थोड़ा सा तेल कम था, इसमें मैंने एक चम्मच और तेल डाले, यानी कि चार चम्मच, और एक चौथाई चम्मच मेथी। मेथी जब, मेथी की खुशबू जब किचन में बिखरने लगे, इसके बाद हम इसमें डालेंगे दो मीडियम साइज़ के प्याज बा, बारीक कटे हुए। अब इसे हम स्लो फ्लेम पर पक, भूनेंगे गोल्डन होने तक। ये देखिए हमारा प्याज गोल्डन कलर आ चुका है। बीच बीच में इसे चलाते रहें। अब यहाँ पर हम डालेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट आप डाल सकते हैं, यहाँ पर इसे मैंने कूट कर ले लिया है। अब इसे हम लहसुन और अदरक को भी गोल्डन होने तक प्याज के साथ थोड़ा सा भून लेते हैं दो मिनट और। दो मिनट हो चुके हैं हमारे। अब यहाँ बेसिक मसाले हम डालेंगे धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और काली मिर्च और जीरा पाउडर। जो नॉर्मल हम लोग डेली इस्तेमाल करते हैं वो मसाले हमने डाले हैं। अब मसालों को लो फ्लेम पर हम दो से तीन मिनट तक भून लेंगे। चूँकि मसाले हमारे ड्राई है, ये तल में पकड़ने लगेंगे, इसलिए हम इसमें अब डालेंगे एक कटोरी बारीक कटा हुआ टमाटर। मैंने एकदम छोटा सा टमाटर बारीक काट कर ले लिया है। इससे टमाटर से पानी रिलीज होगा, मसा-, मसाले भी पक जाएँगे। थोड़ा सा इसमें मैंने पानी डाल दिया, छोटी कटोरी से आधा कटोरी। इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे ताकि हमारा मसाला अच्छी तरह से पक जाए, भुन जाए। स्लो फ्लेम पर इसे हम पका लेंगे पाँच मिनट तक, बीच बीच में चलाते रहेंगे। ये देखिए हमारा टमाटर भी गल चुका है और हमारे मसाले भी अच्छी तरह से पक चुके हैं, भुन चुके हैं। इसमें कच्चापन बिल्कुल भी अब नहीं है। अब यहाँ पर डालेंगे भुने हुए बड़ी और आलू को। सब्जियाँ डालने के बाद इसे हम अच्छी तरह से मसालों में मिला लेते हैं, दो मिनट और चला लेते हैं।
अब यहाँ पर हम डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार और आधा चम्मच, आधा से थोड़ा सा कम। आप गरम मसाला का इस्तेमाल करिए या फिर सब्जी मसाला का। यहाँ पर एक कटोरी मैंने पानी डाल दिया, चूँकि मैं, मुझे ग्रेवी थोड़ा पतला चाहिए इसलिए मैं थोड़ा इसमें और पानी डालूँगी। टोटल मैंने डेढ़ कटोरी पानी डाला है। अगर आपको कम ग्रेवी चाहिए तो एक कटोरी पानी का इस्तेमाल करें। टोटल मैंने डेढ़ कटोरी पानी डाला। ये देखिए हमारी आलू और बड़ी की सब्ज़ी पानी में तैरने लगी है, मसाले वाले पानी में। अब कुकर में लगाना है ढक्कन और इसे दो से तीन सीटी आने तक छोड़ देना है। सीटी लगनी शुरू हो गई है। तीन सीटी के बाद कुकर को हमें करना है ठंडा। ये देखिए कुकर हमारा ठंडा हो चुका है, हल्का सा स्टीम अभी भी निकल रहा है इसके अंदर। ये देखिए हमारी आलू और बड़ी की सब्ज़ी बनकर बिल्कुल तैयार हो चुकी है। अब इसकी मैं प्लेटिंग करके दिखाती हूँ, मैं मिनी कढ़ाई में निकाल कर दिखाती हूँ। ये दाल चावल के साथ बहुत अच्छा लगता है। मैं इसे चावल और सब्ज़ी के साथ खाने वाली हूँ, इसलिए मैंने इसमें ग्रेवी अच्छा कर दिया है, गाढ़ा थोड़ा पतला है, चावल के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। सब्ज़ी तो हमारी बनकर बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो चलिए अब मैं आपको बड़ी तोड़कर दिखाती हूँ ये कितनी आसानी से कुकर में गल जाता है। कढ़ाई में भी इसे आप बना सकते हैं। ये देखिए, और इसकी मसाले अंदर तक भींग चुके हैं ग्रेवी के। ये आसानी से टूट गया है ना, अच्छी तरह से पक चुका है, बीच में कच्चा पानी इसमें बिल्कुल भी नहीं है। तो इस तरह से आसान तरीके से बनाएं फूलगोभी की बड़ी की सब्ज़ी और एंजॉय करें।